और भाई लो क्या हल चाल तो जैसा कि आप सभी लोग जानती हो कि फीफा वर्ल कप 2026 के कॉलिफायर्स नवंबर में चालू होने वाले है और आपका AFC इशियन कप 2024 में चालू हो जाएगा जैनवरी में तो इसको आप कंसेडर कर सकते हो कि एक न्यू साइकल में जो इन फुट बॉल को लेकर जहां तक न्यूज आ रही है हम सब यही देख रहे हैं कि अगर अभी के कंट्राक्ट की बात करें तो वह जो है कि बॉस्निया जो एक कंट्री है जो कि 63 रैंक पे उन्होंने जो हैं इंटरस दिखाया है अब यह एक-डो सौर्सेस अ यह तो नहीं किया सकता कि कि इनधीर रांग सेसे इजन्वोन आइरे जिन्होंने बूला है कि यहां पे बॉस्निया भी जो है इंटरस भी देखा है कि कोच काफी जादा पैस्टनेट है इंडिन फुटबॉल के लिए अब ऐसा लग रहा है कि connect हो चुका है connection जो है established हो चुका है दोनों ही पाटी में इंडिन फुटबॉल में coach में and coach चाहते है कि इंडिन फुटबॉल आगे बड़े दिल से क्योंकि हमने वह efforts देखे है बंदा किस हिसाब से खड़ा होते है इंडिन फुटबॉल के लिए हमने वह सारी चीजे देखी है तो उस चीज को हम discount कर सकते कि नहीं भाई ऐसा कुछ भी नहीं है बिल्कुल यह चीजे भी जो है माइने रखती है एंड हम कोच पर भरोसा तो रखते ही है और सबसे बड़ी condition जो उन्हों ने यहां पर रखी है वह यह रखी है कि मुझे पूरी बैकिंग चाहिए नैशनल टीम के लिए क्योंकि हमने देखा ता जो अभी एशियन गेम्स में हुआ है वह काफी जादा डिसपॉइंटिंग था जो भी हमने वहां पर देखा कि ट्रेनिंग सेशन नहीं मिल पाया मन मुताबिक टीम नहीं मिली और वहां पर जाके जैसी लैंड हो उसी में इतनी जल्दी-जल्दी मैचेस करवा दिये गए और चाइना से जो हम इतनी बुरी तरह हा रहे तो वह कही बता दिया है कि हां यह सारे इशूस हमने देखे है धीरत सिंग की तारीफ करी थी वहां पर इस चीज से काफी नाखुछ दिख रहे थे कि नहीं भाई मैंने जो टीम मांगी थी वह मेरे को नहीं भीजी गई एक और चीज में एड्रेस करना चाहूंगा हमने बांगलादेश अब देखो यार इसमें तुम्हारे मिक्स्ट ओसकते है कोई बोलेगा कि हां बहीं लंबे कैंप्स इंडियन टीम डिजर्व करती है और दूसरी तरफ जो क्लब सपोर्ट करते हैं जो क्लब फुटबॉल को सपोर्ट करते हैं वह बोलते कि क्लब्स का भी पैसा लगा है वह अगर मैं इसमें तुम्हें अपने एक ओनिस्ट ओपिनियन दुना तो इसमें आप एक चीज़ को सपोर्ट नहीं कर सकते हैं यहां पे दोनों ही पार्टी इसको इंडियन फुटबॉल को क्लब्स को चाहे वह बोई गोश्टी मैच हो गए सबको एक मिडल ग्राउंड तो यहां पर चांग्टे का एक्जामपल लेते हैं अगर चांग्टे को चैनने एफसी या फिर मुंबाई सेटी एफसी वैसा डेवलप नहीं करती गेम टाइम नहीं देती अपने गेम्स में तो क्या आज हमको एक ऐसा वर्ल्ट क्लास विंगर मिल पाता है जो इतना बढ़ या निकल के आया सामने या फिर लिस्टन को लास्तो को अगर मोहन बगान जो है ट्राय नहीं करती आ पूया को फॉर दा मैटर नहीं करते यहां पर ट्राय ये सारे इंडियन क्लब्स तो क्या आपको लगता है जो इतना बढ़ी है डिलेवर करते हैं यह लोग इंडियन टीम जैसे लेजंट्स जो है देखने को मिलते हैं तो यह वाला प्लीज हटा दो कि क्लब वसेज इंडियन फुटबॉल यह वाली इंडियन फुटबॉल को आगे बढ़ा सकते हैं अभिगोशे मैच के टन्योर की बात करें अल्मोश पांच साल हो चुके है बट 2023 में हम एक अलग इंडियन फुटबॉल टीम देखने को मिली है एक ऐसी इंडियन फुटबॉल टीम जिसने हाइप जिनरेट करने में काफी ज़ हारे प्लेर्स ही वैसा बिल्डब करके वैसा गोल मार दे रहे तो इंप्रूब्मेंट तो है स्टाइल उफ प्ले में बहुत ज़्यादा इंप्रूब्मेंट है और अगर हम पहले से कंट्रास्ट करें तो पहले दो-तीन साल तो इंगोशे मैच अपनी प्लिंग 11 बनाने में यहीं बहुत जादा टाइन दे रहे थे और वह एक्सपरिमेंटेशन थी कह सकते हो लेकिन उसी के चलते हम बहुत जादा बुरी तरीके से हारे भी है हमने बहुत बुरी-बुरी हार देखी है जो कि हम उस टाइम पे बहुत गुस्ता हो जाते थे कि यह चीज क्या चल रही चीज क्या रही है लेकिन 2023 में सारी चीज़े बदल चुकी है यहां पर एक और पॉइंट आ जाते हैं कि जो बात-बार मांग करते रहते हैं यहां पर जाती है क्योंकि 2023 ऐसा साल था जहां पर उनको इतना लंबा कैंप मिला टीम के साथ आपको पता है इंटर कॉंटिनेंटल कप ट्राइनेशन कप और आपके सैफ कप जितने भी मैचेस आये जिस्टिफाइ करता है बंदा अगर वो लॉंगर कैंप मांगता है तो वो डिलिवर भी करता है तो अब यही बात है कि हम अगर पहले की बात करें तो हमारा ना तो कोई स्टाइल ऑफ प्ले था ना हमारी पर फ्लेइंग 11 वह अगर खेलती है तो वह किसी ऍप्लेजा ह смотреть पर आपने पर के चाहें लड़ के किवश। फिर भी रिजल्ट निकाल लिए सुनी जेतरी सर के चलते अपकी प्रॉपर टीम नहीं थी वहाँ पे इन प्लेयर्स ने कभी इगोश्टी मैच सर के साथ एक प्रॉपर कैम्प मिला ही नहीं उनको तो उस चीज़ को आप ना कंशिडर करे और उससे पहले प्राइट जितने भी टूर्नामेंट हुए उसको कंसिडर करना किंग्स कप, इंटर कॉंटिनेंटल कप, ट्राइनेशन कप, साफ कप उसमें जो हमारी परफॉपरमेंस थी दोस वर कमेंडेबल और मुझे लगता है, कोच साब को और कुछ भी प्रूफ करने की जरूरत नहीं है इनके जो रिजल्ट्स थे रिजल्ट्स स्पीक फर देंसेल्फ और ये कही न कई बात सच होती हुई नजर आ रही है तो वी शूट ट्रस्ट इगोर एक ऐसा मैनेजर जो की देश के लिए करना चाह रहा है कुछ ठीक है बहुत सारी बाते करते हैं, बेबाक है लेकिन आप उनका जो कह सकते हो न कि जो रिजल्ट है उस पे आप डाउट नहीं कर सकते है डिलिवर करा है बंदे ने चाहिए या नहीं मिलना चाहिए जरूर बताना मेरे को कॉमेंट सेक्षन में वीडियो को लाइक कर देना यार सब्सक्राइब कर देना चैनल को 10K होने वाले है तो प्लीज 10K भी करवादो तब तक केले हम चलते हैं जैहिंत जैफूट बॉइ